बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर टीचर्स, welcome back. आज का हमारा टॉपिक है about the concept of recycling. अभी तक बच्चे आपके साथ जितना low cost no cost material इस्तेमाल कर रहे हैं वो भी एक सूरत में रिसाइकलिंग ही है, लेकिन आज की इस Activity के लिए टीचर्स आपने बच्चों से कहना है या खुद से ऐसा सामान मटेरियल अरेंज करना है रैंडम, जिससे बच्चे खुद सोच के कोई नई चीज़ बना सकते हैं। तो टॉपिक है आज रिसाइकलिंग, और रिसाइकलिंग का मतलब क्या होता है बच्चों? रिसाइकलिंग का मतलब ये होता है कि एक चीज़ जिसका इस्तेमाल, जिस इस्तेमाल के लिए हमने ली, अगर वो इस्तेमाल उसका ख़त्म हो गया तो फिर हम उसको किसी नए तरीके से कैसे यूज़ कर सकते हैं। चलिए आपको समझाने के लिए देखते हैं कि आज टीचर ने जो मटेरियल अपनी टेबल पे अरेंज किया है उससे आपके जहन में क्या आइडिया आता है कि इससे हम क्या नई चीज़ बना सकते हैं। So teachers, key learning area, world around us, explore alternate uses of waste material. बहुत क्लियर ELO जिसमें बच्चों को हमने खुद मौका देना है कि वो चीज़ों को रिसाइकल करने का कॉन्सेप्ट जो है उन तक क्लियर हो और फिर कुछ चीज़ें वो खुद भी बनाएं ताकि उनको पता चले कि खाली महज कहने से नहीं, बनाने से हम सीखते हैं, because learning by doing is conceptual learning. किताब के सफ़े पे टीचर्स आपको कुछ मटेरियल के आइडियाज़ के तौर पे Activity सजेस्ट की गई है। हो सकता है बच्चों के पास कुछ प्लास्टिक बॉटल्स हों, उनसे वो पेंसिल केसेस बना सकते हैं, घर के लिए, वॉशरूम के लिए ऐसा टूथपेस्ट और ब्रश होल्डर बना सकते हैं। अगर जूस कार्टन्स हैं तो उनके लिए भी इसके इस शक्ल का जो है वो बना सकते हैं अपना पेंसिल केस। और अगर कोई थोड़े से बड़े शू बॉक्सेस हैं तो उनसे कोई कार या कोई ऐसी स्टोरेज बॉक्स बना सकते हैं। तो टीचर्स मकसद ये है कि आज आपने waste material से क्या-क्या बच्चे बना सकते हैं उसका आइडिया बच्चों से लेना है। ऐसी चीज़ जो कि इजीली क्लास में मैनेजेबल है, मटेरियल आपके पास है, रिसोर्सेज हैं, आइडियाज़ बच्चों से देख के आपने उनसे कहना है कि आओ मिलके बनाते हैं। इसके लिए आपने बच्चों को टाइम देना है, मटेरियल देना है और फिर उनको फैसिलिटेट करना है, उनको मॉनिटर करना है, उनको जहाँ पे आपके इनपुट की ज़रूरत है, कुछ चीज़ काटने की, किसी चीज़ को साफ़ करने की, हैंडल करने की, वहाँ पे आपने इनको इनपुट देनी है। हो सकता है ये कोई बेकार सी चीज़ें या ऐसी भी चीज़ें बनाएं जिनका ऐसा कोई यूज़ नहीं है, लेकिन बेस्ट ये है कि आप इनसे मनी बॉक्सेस या कोई ऐसी चीज़ चैरिटी बॉक्सेस बनवा लें और जिससे फिर आप इनको यूटिलाइज करवाएं। स्कूल में बच्चों से कहें कि एक दूसरे से चैरिटी इकट्ठा करें और आप किसी ज़रूरतमंद इदारे को दे सकते हैं। अगर आप मनी बॉक्सेस बनवा रहे हैं क्लास में सेव करने के लिए तो you can have a money box in the class, जिसमें बच्चे थोड़े थोड़े पैसे डालते रहें और टर्म के बाद या महीने के बाद टीचर उनको खोल के पैसे निकाल के बच्चों को कोई छोटी सी स्नैक पार्टी करवा सकते हैं। तो टीचर्स ये आइडियाज़ आपने बच्चों के साथ शेयर करने हैं और उनको मौका देना है।
अभी आपके सामने एक सजेस्टेड आइडिया ये है कि ये जो आ, आपके टॉयलेट पेपर रोल्स हैं या आपकी छोटी छोटी कैंस हैं उनको डेकोरेट करके बच्चों ने छोटे छोटे हट्स बनाए हैं। अगर इनके अंदर छोटी छोटी लाइट्स या दिए भी आप जला सकते हैं तो वो भी प्यारे लगेंगे और they can be used as a decoration piece. तो टीचर्स, बच्चों के पास बहुत सारे आइडियाज़ हो सकते हैं और आते हैं, क्योंकि जब हम उनकी सोच को वो डायरेक्शन देते हैं जिस पे हम उनको लाना चाहते हैं तो उनका जहन ऑटोमेटिकली कुछ नए नए आपके साथ आइडियाज़ शेयर करता है और इसी आइडियाज़ शेयरिंग से ही नई चीज़ें इनोवेट इनोवेशन जो है वो आती है और इन्वेंशंस होती हैं। तो बच्चों, ज़रा किताब पे जो तस्वीर दी गई है उनको ज़रा गौर से देखिए और फिर खुद से सोचिए कि आप किस चीज़ से क्या चीज़ बना सकते हैं। तो teachers, continue with the lesson. आज आपने बच्चों को आइडियाज़ उनके साथ शेयर करने हैं और आगे आने वाले चंद दिनों में आप उन आइडियाज़ को एग्जीक्यूट भी करवाइए। इनकरेज करें बच्चों को कि वो प्लांटेशन करें पेपर कप्स में या टॉयलेट पेपर रोल्स में, वो थोड़े थोड़े पौधे और प्लांट्स उगाएं। मैं बारी बारी हर चंद दिनों बाद इस चीज़ पे इनकरेज करती हूँ कि बच्चे जो हैं वो प्लांटेशन करना सीखें, नेचर में जो है अपना कंट्रीब्यूशन देना सीखें। टास्क उनका ये है कि एक्सप्लोर ऑल्टरनेट यूजेस, और ये एक्सप्लोरेशन जो हम उनको कुछ आइडिया दे देंगे उसके बाद मज़ीद जो बच्चे अपनी अपनी चीज़ें लेके आएंगे घर से या आपको कहेंगे कि आए हम मिलके ये बनाते हैं, तो give them the time and opportunity to create their own idea and come up with their own solutions of how to use waste material. अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।